हेलो नमस्कार साथियों, मैं विवेक आपका अपने चैनल MANISHSIRMMMM में स्वागत करता हूं। तो चलिए साथियों, क्लास हमारी ऑनलाइन स्टार्ट हो गई है। जैसा कि आप लोगों को नोटिफिकेशन में बताया जा रहा था कि आपकी ऑनलाइन क्लास स्टार्ट कर दी जाएगी, तो ये आपके लिए बहुत ही बेहतरीन हुआ है। आवाज़ तो मेरी क्लियर आ रही है ना? हाँ ठीक है। तो एकदम आप देखिए, अब आपकी सारी क्लासेस जो हैं, मनीष सर की मैथ्स की, रोशन सर की रीजनिंग की, बाकी रजनीश सर आपको पॉलिटी पढ़ाएंगे, CURRENT AFFAIR, STATIC GK, ये सारे के सारे लेक्चर्स अब आपको ऑनलाइन यहाँ से आप प्रोवाइड होंगे। तो आप जितने भी आपके दोस्त यार हैं, जितने भी सब लोग तैयारी कर रहे हैं, आप लोग बढ़िया से तैयारी कीजिए और उन लोगों को इन्फॉर्म करिएगा कि अब आपको चैनल पे भी रेगुलर क्लासेस जो है अब मिलनी शुरू हो जाएंगी। आपको एक नोटिफिकेशन जल्दी ही मिलेगा मनीष सर का, उसमें आपको बताई जाएंगी टाइमिंग कि किस चीज़ की क्लासेस कब से होंगी। तो चलिए, जो हमारे 10 क्वेश्चन की सीरीज चल रही है आज को, आज का हम जो है यहाँ पर आपको बताते हैं उन 10 क्वेश्चन की सीरीज में, ठीक है। तो बिना किसी देरी के आज का हम क्लास स्टार्ट करते हैं। आइए, आज का हमारा जो है पहला क्वेश्चन क्या है, तो आप देख सकते हैं साथियों, वर्ष 2021 के लिए शांति का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं Maria Ressa, Dmitry Muratov, Abdul Razak Gurnah, A और बी दोनों। तो अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो आप याद रखना पहले कि जो आपका ये नोबेल पुरस्कार होता है ये 1901 में जो है इसको स्टार्ट किया गया था देना। सबसे पहले आप याद रखिएगा इसके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं, 1901 में इसको स्टार्ट किया जाता है देना, और ये दिया कहाँ जाता है तो आप याद रखिएगा स्वीडन में, ठीक है, स्वीडन में ये दिया जाता है। स्वीडन में कहाँ पे? स्टॉकहोम, स्टॉकहोम। यहां से एक क्वेश्चन आपका और बनेगा, याद रखिएगा कि स्टॉक बाकी सारे जितने भी होते हैं वो आपको स्वीडन में दिए जाते हैं, बट आप यहां एक क्वेश्चन याद रखिएगा, जो आपका क्वेश्चन पूछा है शांति का, शांति का नोबेल अगर आपसे पूछ ले तो ये याद रखना दोस्तों, ये नॉर्वे में दिया जाता है। कहां पे? नॉर्वे में दिया जाता है, इस बात को आप याद रखिएगा। पहला किसको दिया जा, पहला कब दिया गया? 1901 में स्वीडन में स्टॉकहोम में दिया जाता है, और शांति का नॉर्वे में दिया जाता है। चलिए मैं बात करता हूं अगला आपको यहां से क्या क्वेश्चन बन सकता है, तो याद रखिएगा अल्फ्रेड नोबेल, जिन्होंने डायनामाइट की खोज की थी, आप याद रखिएगा ये उन्हीं के जन्मदिन के उपलक्ष्य में जो है ये शांति का नोबेल मतलब दिया, मतलब ये नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। तो आप यहां से ये पॉइंट्स याद रखिएगा। अब मैं बात करता हूं शांति का नोबेल पुरस्कार किसको दिया गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा मारिया रेसा और दमित्री मुराटोव। ये दोनों जो हैं पत्रकार हैं, याद रखिएगा ये दोनों क्या हैं, पत्रकार हैं। और अगर मैं बात करूं मारिया रेसा की, तो मारिया रेसा आप याद रखिएगा ये फिलीपींस की हैं, फिलीपींस के हैं ये, और मुराटोव ये रशिया के हैं, रूस, ठीक है, आप याद रखना। अब्दुल रज्जाक जो आपका इसमें दिया है ऑप्शन दोस्तों, याद रखना इनको साहित्य का नोबेल मिला हुआ है। किसका? साहित्य का नोबेल इनको मिला हुआ है, याद रखिएगा। ये कहाँ के रहने वाले हैं? तंजानिया के।
तंजानिया के रहने वाले हैं अब्दुल रज्जाक गुरना, और इनको जो है साहित्य का नोबेल दिया गया है। आपको समझ में आ गया होगा इसका आंसर क्या है, ऑप्शन डी। आइए कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं आपके नोबेल पुरस्कार से, उनके बारे में मैं बात कर लेता हूं। तो भारत में याद रखिएगा पहला नोबेल वो जो है साहित्य में मिला था, और किसको दिया गया था भारत में, आप याद रखिएगा भारत यहां डाल दीजिए, भारत में पहला नोबेल साहित्य में दिया गया था, और वो किसको मिला था, तो वो बात अगर आपसे आप पूछ ले एग्जाम में तो वो मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को। रविंद्रनाथ टैगोर, आप याद रखिएगा रविंद्रनाथ टैगोर, आप याद रखना दोस्तों, रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य का पहला नोबेल इनको मिला हुआ था। एक क्वेश्चन यहां से आपका बनेगा कि स्टार्टिंग में जब नोबेल पुरस्कार दिए जा रहे थे तो उस टाइम पर याद रखिएगा आप कि अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिए जाते थे। इनकी शुरुआत कब हुई? इनकी शुरुआत हुई थी अर्थशास्त्र में 1968 में। 1968 में अर्थशास्त्र में अर्थशास्त्र में भी नोबेल पुरस्कार दिया जाने लगा है, आप याद रखिएगा। और एक क्वेश्चन आपसे और पूछेगा कि अर्थशास्त्र से मतलब एशिया का ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिसको अर्थशास्त्र में पहला नोबेल पुरस्कार मिला था, तो आप याद रखना दोस्तों वो थे अमर्त्य सेन। अमर्त्य सेन इनको मिला था। और अगर डेट आप याद रखिएगा 1998, 1998 में अमर्त्य सेन को पहला नोबेल पुरस्कार मतलब जो है अर्थशास्त्र का मिला था, जो एशिया के व्यक्ति थे, ये याद रखिएगा। ठीक है, महिलाओं के बारे में अगर क्वेश्चन आ जाए कि कैसी कौन सी महिला थी जिनको पहला नोबेल मिला था, तो दिमाग में रखना दोस्तों वो थे आपकी मदर टेरेसा। मदर टेरेसा को सबसे पहले जो है महिलाओं में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। चलिए उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। याद रखिएगा शांति का नोबेल का किसको दिया गया है? मारिया रेसा और दमित्री मुराटोव को। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन है, अमेजॉन द्वारा भारत में किस राज्य में ऑल वुमेन डिलीवरी स्टेशन की शुरुआत की जाएगी? बहुत अच्छा है, all women delivery station, point को याद रखना दोस्तों, ऑल वुमेन डिलीवरी स्टेशन। आपके पास ऑप्शन है कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, गुजरात और तमिलनाडु। अब सबसे पहले मैं बात करता हूं दोस्तों ऑन वुमेन डिलीवरी स्टेशन क्या होता है, तो इसके बारे में आप थोड़ा सा जान जाइए पहले। ये साथियों एक ऐसा स्टेशन है मतलब जहां पर यह पूर्णतः महिलाओं द्वारा संचालित किया जा रहा है। यहां पर कोई भी मेल कर्मचारी नहीं होंगे। यहां के जितने भी कर्मचारी या फिर ये जो, जो भी इनका सेंटर या केंद्र होगा वो किसके द्वारा चलाया जा रहा होगा, वो महिलाओं के द्वारा चलाया जा रहा होगा। इस बात को आप याद रखिएगा। और वो कहां पर खोला गया है, तो ये खोला गया है गुजरात में। आप याद रखिए गुजरात में कादी एक जगह है, कादी, कादी जगह है, आप याद रखिएगा। ये पड़ता कहाँ है? तो अहमदाबाद के पास। अहमदाबाद, अहमदाबाद से नियर अबाउट 40-50 किलोमीटर की दूरी है इसकी, आप याद रखिएगा। अहमदाबाद के पास ये गुजरात में पड़ता है और वहां पर जो है जो इसका केंद्र खोला गया है उसमें ये पूर्णतः महिलाओं द्वारा संचालित किया जाएगा। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा। और अगर मैं बात करूं तो ये दूसरा ऐसा है सेंटर, आप याद रखिएगा, सेकंड है ये, दूसरा सेंटर ऐसा खोला गया भारत में। अगर आपसे पहला पूछ ले तो पहले के बारे में आप याद रखिएगा, ये आपका खोला गया था 2016 में, ये आपका 2016 में खोला गया है। और 2016 में कहां खोला गया है तो याद रखिएगा आप चेन्नई के अंदर। चेन्नई के अंदर 2016 में सबसे पहले इसको खोला गया था, जो सेंटर महिलाओं द्वारा पूर्णतः संचालित किया जाएगा। ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? गुजरात हो जाएगा। आप याद रखिएगा। कर्नाटक साथियों, यहां के आपको पता होना चाहिए मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई, बसवराज बोम्मई। और यहां याद रखिएगा पुलिस में ट्रांसजेंडर को एक परसेंट का आरक्षण दिया गया है किसी भी पद के लिए। तो कुछ ऐसे पॉइंट्स भी मैं आपको बताता चलूंगा, उनको याद रखिएगा। आइए हम अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा किसे बैटन ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया है? बैटन ऑफ ऑनर, पॉइंट याद रखना दोस्तों, बैटन ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया है। आप याद रखिएगा ये सम्मान आपके काम में अगर आपने बहुत ही उत्कृष्टता से या फिर आपने बहुत अच्छी तरीके से किया हुआ है तो ये राष्ट्रपति द्वारा सम्मान दिया जाता है। और ये दिया किसको गया है तो आप याद रखना ये दिया गया है किरण बेदी को। किरण बेदी, अगर मैं बात करता हूं दोस्तों किरण बेदी की, तो किरण बेदी के बारे में आप याद रखिएगा कि ये पुदुचेरी या फिर आप पौंडीचेरी कहती हैं, कह सकते हैं, पुदुचेरी की ये उपराज्यपाल भी थी। ठीक है, उपराज्यपाल आप याद रखिएगा, उपराज्यपाल ये थे, इनको हटा दिया गया है। अब इनकी जगह बताइए आप लोग हमको कौन आ गए हैं, बहुत ही आसान नाम है उनका। अब बताइए इनको किसको बना दिया गया है? किरण बेदी की जगह जब इनको राष्ट्रपति जी ने हटाया था, ये उपराज्यपाल भी रह चुकी हैं। किरण बेदी से आपका एक क्वेश्चन और बनेगा दोस्तों, पहली महिला आईपीएस, भारत की पहली महिला आईपीएस, आईपीएस आप याद रखिएगा आईपीएस, ये अगर क्वेश्चन आपसे पूछ ले तो इसके बारे में भी याद रखिएगा ये कौन थी? किरण बेदी जी थी। तो याद रखिएगा किरण बेदी से क्वेश्चन आपका बनेगा। अगर मैं बात करूं रजनीकांत की, तो रजनीकांत को इस बार आप याद रखना दोस्तों दादा साहब फाल्के, दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसको दिया गया है तो आप याद रखिएगा दादा साहब फाल्के पुरस्कार रजनीकांत जी को दिया गया है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा किरण बेदी। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, वर्ष 2021 में कुल कितने व्यक्तियों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? पद्म विभूषण पुरस्कार याद रखना साथियों बहुत इंपॉर्टेंट है ये पद्म पुरस्कार जितने भी होते हैं, पद्म पुरस्कार से क्वेश्चंस एग्जाम में जरूर बनता है। इस बार का टोटल जो है पद्म 119 दिए गए हैं, आप याद रखिएगा 119 में 10 आपके पद्म भूषण हैं, पद्म भूषण है, आप याद रखना दस पद्म भूषण है, आप याद रखना साथियों दस आपके क्या है, पद्म भूषण है, दस पद्म भूषण अवार्ड दिए गए हैं। सात याद रखना दोस्तों ये पद्म विभूषण दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? विभूषण, पद्म विभूषण दिए गए हैं। और एक सौ दो, एक सौ दो पद्मश्री दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? पद्मश्री। आप याद रखिएगा पद्मश्री कितने हैं? एक सौ दो हैं। अगर मैं बात करूं साथियों कि ये सिविल सर मतलब जो है जितने भी हमारे सामाजिक कार्यकर्ता वगैरह होते हैं, अगर मैं आर्मी डिफेंस वगैरह की छोड़ दूं तो इन सब में जो एक सिविल मतलब होता है कि नागरिकों का जो सबसे बड़ा सम्मान होता है वो भारत रत्न के बाद अगर मैं बात करूं तो पद्म विभूषण ये दूसरे नंबर का सबसे सर्वोच्च सम्मान होता है, तो आप याद रखिएगा। और पद्म विभूषण आपसे पूछा है तो इस बार जो है अभी आपका पिछले बार जो दिया गया है उसमें पद्म विभूषण कितने लोगों को दिया गया, तो मैंने बताया आपको सात लोगों को पद्म विभूषण दिया गया था। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? सात। चलिए फटाफट आप सातों लोगों के नाम नोट कर लीजिएगा, मैं यहां पर करा दे रहा हूं आपको, जिसमें आपके शिंजो आबे थे, शिंजो आबे जापान के पूर्व प्रधानमंत्री, आप इनको जानते होंगे। एसपी बाला सुब्रमण्यम, एसपी बाला सुब्रमण्यम, इनके बारे में याद रखिएगा आप। नरेंद्र कृपाणी, नरेंद्र कृपाणी याद रखिएगा, इनको दोस्तों फाइबर ऑप्टिक्स का जनक भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा तो ये अच्छा इनका जो है याद रखिएगा कि इनको पद्म विभूषण दिया गया है, तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट हो सकता है कि फाइबर ऑप्टिक्स के जनक किनको कहते हैं, तो वो नरेंद्र कृपाणी जी थे, याद रखिएगा आप। अगर मैं बात करूं दोस्तों अगला आप तो डॉक्टर हेगड़े, डॉक्टर हेगड़े आप याद रखिएगा, डॉक्टर हेगड़े। नेक्स्ट आप याद रखना दोस्तों सुदर्शन साहू, सुदर्शन साहू। और आप याद रखना दोस्तों एक आपका हो जाएगा बीबी लाल, बीबी लाल। एक आपके साथियों और थे वो हैं मुस्लिम, जिनका जो है क्या है अध्यात्म में उनको दिया गया है। आप लोग हमको कमेंट में एक बताइए कि वो कौन है। आप लोग अगर कमेंट करके बताएंगे तो हमें पता चलेगा कि आपने क्लास देखी है आगे तक, वरना आप एक क्वेश्चन देख करके आप लोग चले जाते हो। तो जो लोग भी बच्चे ये क्लास देख रहे होंगे वो लोग कमेंट में आप बताइए कि अध्यात्म में पद्म विभूषण किसको दिया गया है। नाम उनका बहुत ही आसान है, मैंने आपको पिछली क्लासेस में सारे कराए हुए हैं, तो याद रखिएगा अध्यात्म का उनको दिया गया है। शिंजो आबे राजनीति मतलब पॉलिटिशियन थे, एसपी बाला सुब्रमण्यम संगीत से रिलेटेड, नरेंद्र कृपाणी फाइबर ऑप्टिक्स के जनक हैं, डॉक्टर हेगड़े इनको मेडिसिन वगैरह में, सुदर्शन साहू इनको कला के क्षेत्र में, और बीबी लाल ये पुरातत्व से संबंधित हैं। याद रखिएगा ये सातों के सातों पॉइंट एक सौ उन्नीस टोटल दिए गए थे, जिसमें दस आपका पद्म भूषण है, सात आपके पद्म विभूषण है और एक सौ दो आपको पद्मश्री देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आपका आंसर हो जाएगा option number C is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। हमारा आज का अगला क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन है दोस्तों, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 3000 रन पार करने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। टी ट्वेंटी में 3000 रन बनाने वाले कौन से खिलाड़ी हो गए हैं? तो विराट कोहली, डेविड मलान, बाबर आजम और जो रूट आपके पास आंसर दिए गए हैं। चलिए तो अब मैं बात करता हूं विराट कोहली के बारे में। तो आप याद रखना साथियों कि इसका आंसर भी आपका क्या हो जाएगा, विराट कोहली। विराट कोहली हो जाएगा इसका सही आंसर कि टी ट्वेंटी में 3000 रन बनाने वाले कौन से प्लेयर हैं, तो याद रखिएगा वो विराट कोहली हैं। डेविड मलान आप याद रखना दोस्तों, ये इंग्लैंड के प्लेयर हैं, इंग्लैंड के प्लेयर हैं, आप याद रखिएगा। अगर मैं बात करूं बाबर आजम, तो इनकी ओडीआई में अभी रैंकिंग साथियों नंबर वन है, ओडीआई के ये नंबर वन बल्लेबाज बन गए हैं। तो अगर आपसे पूछ ले कि एक दिवसीय वन डे इंटरनेशनल क्रिकेट, एक दिवसीय क्रिकेट में इस टाइम पर कौन नंबर एक पे है, तो आप याद रखना वो हैं आपके बाबर आजम। अगर मैं बात करूं जो रूट, तो जो रूट से भी आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा साथियों। ये इंग्लैंड की टीम के कप्तान अभी टेस्ट के थे और इनका टेस्ट से ही संबंधित क्या है आप याद रखिएगा कि इन्होंने अपने सौवें मैच में सौवें मैच में 200 रन बनाए थे और ऐसा करने वाले ये पहले खिलाड़ी हैं। ये क्वेश्चन आपका करंट के पर्पज से इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो याद रखिएगा जो रूट जो है ये आपके सौवें मैच में 200 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं और 3000 रन टी ट्वेंटी में बनाने वाले कौन है, वो आपके विराट कोहली हो जाएंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, जापान में आयोजित टोक्यो ओलंपिक 2020 शुभंकर क्या था? आप साथियों एक बार जाइएगा, पिछली क्लासेस में आपको सारे जितने भी ओलंपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं वो सारे कराए गए हैं, तो एक बार आप उनको रिवीजन कर लीजिएगा, आपका कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा। और उसके बाद यहाँ पे आपको जब टेस्ट कराए जाएंगे तो आप बेहतरीन तरीके से आप टेस्ट दे पाइएगा। तो चलिए मैं बात करता हूँ, ऑप्शन आपके क्या हैं, तो सोमेटी, फेई फेई, मिराई तोबा और टुगेदर। तो अगर मैं बात करूं साथियों टोक्यो ओलंपिक का, तो आप याद रखिएगा कि ये बत्तीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक था। ठीक है, ग्रीष्मकालीन, ये ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कौन सा था, बत्तीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक था। और मैं अगर बात करूं ये होता कहां है, तो टोक्यो में, आप याद रखिएगा। और टोक्यो में दूसरी बार ऐसा हुआ है कि ये हुआ है, तो आप याद रखिएगा कि ये ऐसा पहला शहर है जिसने टोक्यो ओलंपिक मतलब ओलंपिक की दो बार मेजबानी किया है। वो कौन सा शहर है, टोक्यो है, आप याद रखिएगा। अब अगर मैं बात करता हूं साथियों सबसे ज्यादा मेडल इसमें किसके थे, तो मेडल आप याद रखना सबसे ज्यादा गोल्ड इसमें किसके रहे हैं, तो गोल्ड आप याद रखना साथियों सबसे ज्यादा गोल्ड आपका इसमें अमेरिका का था, अमेरिका यूएसए, इसके सबसे ज्यादा गोल्ड थे और कितने थे, 39। ठीक है, अगर मैं बात करूं सेकंड पोजीशन किसकी थी तो वो चाइना की थी, चाइना की आप याद रखिएगा कितने थे, 38। और याद रखिएगा आप जापान में ये हेल्ड हुआ था, तो इसीलिए जापान के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि जापान, तो जापान के बारे में आप जानिएगा कि इनके 27 गोल्ड थे और इनकी रैंक तीसरी थी। आइए अब मैं बात करता हूं इंडिया के बारे में। तो इंडिया आप याद रखना दोस्तों, इंडिया इसकी रैंक जो थी वो 48वीं थी, 48वीं रैंक थी। और गोल्ड मतलब इनके टोटल मेडल कितने थे, 7 थे, जिसमें इनको एक गोल्ड मिला था, 2 सिल्वर मिला है और 4 ब्रॉन्ज मिले हुए हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स आप याद रखिएगा। और जो इनका साथियों शुभंकर था, शुभंकर आप याद रखिएगा कि टोक्यो ओलंपिक का, अगर आपसे पूछेगा टोक्यो ओलंपिक तो आप याद रखिएगा टोक्यो ओलंपिक का मिराई तोबा होगा। अगर टोक्यो ओलंपिक पूछेगा तो इसका आपका क्या होगा, मिराई तोबा होगा। और यही अगर आपसे क्वेश्चन उसने घुमा करके पैरा ओलंपिक कर दिया तो पैरा ओलंपिक का आप याद रखिएगा क्या हो जाएगा आपका, सोमेटी हो जाएगा। तो याद रखना टोक्यो ओलंपिक का मिराई तोबा और टोक्यो पैरा ओलंपिक का आपका सोमेटी हो जाएगा। और 32वां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक टोक्यो शहर में हुआ था, जो 2 बार कराया गया था। सबसे छोटा देश कौन सा था जिसने गोल्ड जीता है, अगर आपसे ऐसा कुछ पूछ ले तो याद रखिएगा वो बरमूडा था, बरमूडा आप याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, यहाँ से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे क्योंकि 1-2 महीने इनको हो चुके हैं। अब जितने भी एग्जाम आपके होंगे एक साल के अंदर में, वहां से टोक्यो ओलंपिक का एकदम से समझ लीजिए आप कि क्वेश्चन रखा हुआ है, तो इसीलिए आप इनको बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिए। आइए हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका आंसर हो जाएगा इसका option C, Mirai Toba is the correct answer. आइए अब हम बात करते हैं साथियों आज के अगले क्वेश्चन पे। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, भारत का 53वां बाघ अभयारण्य कौन सा है? आपको पता है कि 52 थे, अभी हाल ही में 53वां जोड़ा गया है। और वो 53वां बाघ अभयारण्य साथियों आपका कौन सा है, तो वह है गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान। अब अगर मैं बात करूं गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान के बारे में तो आप याद रखना साथियों ये छत्तीसगढ़ में है। कहां पे? छत्तीसगढ़ में है, आप याद रखिएगा। क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछेगा, यहीं से डायरेक्ट आएगा। सेम यही क्वेश्चन दे सकता है कि 53वां राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है या फिर गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान की लोकेशन क्या है, तो आप याद रखिएगा छत्तीसगढ़ में ये है। रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान आप याद रखिएगा, इसे ही पहले बोलते थे Hailey national park, Hailey national park इसी का नाम था, आप याद रखिएगा। बाद में इसका नाम बदल के जिम कार्बेट हो जाता है, जिम कार्बेट नेशनल पार्क। और फिर से साथियों इसका नाम बदल करके क्या कर दिया गया है, रामगंगा, रामगंगा नेशनल पार्क। याद रखिएगा ये रामगंगा जो है एक नदी है जो इस नेशनल पार्क के बीच से होके जाती है, उसी के नाम पर इसको रखा गया। और पहला टाइगर रिजर्व भी आपका कौन सा है, जिम कार्बेट है। ये पॉइंट भी आप अपने दिमाग में रख लीजिएगा। और इसकी जगह क्या है तो आपको पता होना चाहिए, यूके, यूके यूनाइटेड किंगडम नहीं, उत्तराखंड, आप याद रखिएगा उत्तराखंड में इसकी लोकेशन है। वाल्मीकि आप सबको पता होगा, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व कहाँ है? तो वाल्मीकि आपका कहाँ है? बिहार में पड़ता है, ठीक है। और आपका है रामगढ़ विषधारी, रामगढ़ विषधारी आप लोगों को पता होगा राजस्थान में इसकी लोकेशन है, ठीक है। तो चलिए अब मैं अगले क्वेश्चन पे चलता हूं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर आपका हो जाएगा option number C is the correct answer. आज का अगला क्वेश्चन है साथियों, गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? ऑप्शन दिया गया है आपको भूपेंद्र पटेल, आनंदीबेन पटेल, चरणजीत सिंह चन्नी और मनसुख मंडाविया। अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ा होगा या फिर आप करंट वगैरह पढ़ते होगे तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही हलवा होगा, इसलिए क्योंकि इसमें आपको ऑप्शन से भी एलिमिनेट करके आंसर इसका कर सकते हो। मनसुख मंडाविया के बारे में याद रखिएगा, ये साथियों अभी आपके स्वास्थ्य मंत्री हैं, स्वास्थ्य मंत्री या फिर हेल्थ मिनिस्टर, ठीक है। तो आप याद रखिएगा स्वास्थ्य मंत्री कौन है आपके? मनसुख मंडाविया। चरणजीत सिंह चन्नी, इनके बारे में याद रखिएगा, ये पंजाब के बने हैं, पंजाब के, पंजाब के नए मुख्यमंत्री बने हुए हैं कौन? चरणजीत सिंह चन्नी। बात करता हूं साथियों मैं आनंदीबेन पटेल की, तो ये उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं, याद रखिएगा यूपी की ये गवर्नर हैं। कौन? आपकी आनंदीबेन पटेल। और भूपेंद्र पटेल साथियों जो हैं ये आपके गुजरात के नए सीएम हैं, तो आप याद रखिएगा गुजरात के नए सीएम कौन है? भूपेंद्र पटेल हैं। आ गया होगा आपको आंसर क्वेश्चन समझ में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन, इंस्टाग्राम पर 150 मिलियन फॉलोअर्स पूरे करने वाले पहले भारतीय और पहले एशियाई कौन है? इंस्टाग्राम पर साथियों बोला है, आप याद रखिएगा, इंस्टाग्राम पर 150 मिलियन फॉलोअर्स पूरे करने वाले पहले भारतीय या पहले एशियाई कौन है? तो याद रखिएगा वो कौन है आपके? विराट कोहली हैं। कौन है? विराट कोहली हैं। इन्होंने 150 मिलियन का आंकड़ा इंस्टाग्राम पर फॉलोअर्स का पार कर दिया है। आपका आंसर क्या होगा? विराट कोहली हो जाएगा। तो आप याद रखिएगा इसका आंसर सीधा सीधा आप विराट कोहली। अब मैं बात करता हूं सबसे ज्यादा फॉलोअर इसमें कौन है, तो सबसे ज्यादा फॉलोअर इंस्टाग्राम को खुद ही करने वाले हैं, ठीक है। जो इंस्टाग्राम का खुद का अपना पेज है, सबसे ज्यादा फॉलोअर तो इसके हैं पहले। अब बात आती है व्यक्तियों की, तो अगर व्यक्तियों की आएगी तो व्यक्तियों में आप याद रखिएगा साथियों वो हैं आपके रोनाल्डो। आप याद रखिएगा रोनाल्डो, ये आपके पुर्तगाल के हैं और ये क्या हैं? फुटबॉलर हैं। रोनाल्डो, क्रिस्टियानो रोनाल्डो इनका नाम है और ये पुर्तगाल के हैं और ये फुटबॉलर हैं, सबसे ज़्यादा फॉलोअर इनके हैं। तो आप याद रखिएगा इंस्टाग्राम पर सबसे ज़्यादा फॉलोअर किसके हैं? रोनाल्डो के, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, ठीक है। तो आप याद रखिएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? विराट कोहली। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। वन स्कूल वन आईएएस योजना किस राज्य सरकार के द्वारा प्रारंभ हुई है? मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, केरल और उड़ीसा। तो याद रखिएगा साथियों, वन स्कूल और वन आईएएस योजना जो है ये आपकी केरल सरकार की एक योजना है जो बहुत ही अच्छी योजना है। जो बच्चे प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आपका आईएएस पीसीएस का हो या फिर नॉर्मल एसएससी वगैरह के एग्जाम हो, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, ऐसे दस हज़ार छात्र छात्राओं को आप याद रखिएगा, दस हज़ार छात्र छात्राओं को वो जो है फ्री कोचिंग करवाएंगे, ऐसी वहाँ की ये स्कीम है। तो आप याद रखिएगा, दस हज़ार छात्र छात्राओं को फ्री में कोचिंग कराने की जो स्कीम है केरल सरकार की, वही आपकी योजना का नाम क्या है, वन स्कूल वन आईएएस योजना। ठीक है दोस्तों, तो आपको समझ में आ गया होगा इसका आंसर क्या होगा, केरल हो जाएगा इसका सही आंसर। आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। साथियों ये हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन है। आज के लिए आपकी क्लास दस मतलब जो है आपको बस खाली ये बताने का एक पर्पस था कि हमारी क्लासेस अब लाइव शुरू हो जाएंगी और दस क्वेश्चनों की सीरीज आपको आज पहले यहाँ पे करा दी गई है। तो आप लोग कमेंट जरूर करके बताइएगा कि आपको क्लास कैसी लगी है और आपको देखिए बहुत ही जल्दी नोटिफिकेशन दे दिया जाएगा कि कब कब कौन से सब्जेक्ट आपके क्लास लाइव चलने स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप जितने ज़्यादा लोग आप बुला सकते हैं अपने दोस्त यारों को, जितने भी आपके साथ तैयारी करने वाले हैं वो सब लोग जुड़िएगा और उसके बाद फिर मज़ेदार तरीके से हम एकदम क्लास चलाएंगे और जम के आपकी खूब पढ़ाई होगी। ठीक है, तो चलिए आज का हमारा आखिरी जो क्वेश्चन है, फ्रेंच ओपन दो हज़ार इक्कीस के पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता है? फ्रेंच आपको पता है साथियों, चार मैंने बताए थे, चार में पिछली क्लास अगर आप हमारी जाके देखेंगे तो उसमें मैंने बताया था कि US Open, French Open, Australian Open और आपका विंबलडन। मोस्टली क्वेश्चन आपके साथियों यहीं से देखने को एग्जाम में मिल जाएंगे। अगर वो काफ़ी डीपली जाएगा तो आप क्लास देख लीजिएगा। आज यहाँ पे इस क्वेश्चन से मैं ये पॉइंट्स आपके क्लियर करा दे रहा हूँ, तो आप याद रखना दोस्तों, आपके यहाँ से जो पॉइंट बन जाएंगे कि US Open, French Open, Australian Open और विंबलडन। आप याद रखिएगा विंबलडन मतलब जो है आपका विंबलडन होता है इसका नाम, विंबलडन। ठीक है, आप याद रखिएगा। अब यूएस ओपन में साथियों अगर मैं बात करूं तो आप याद रखिएगा इसमें डेनियल मेदवेदेव, डेनियल मेदवेदेव इनका नाम है, तो याद रखिएगा ये थे मेदवेदेव, डेनियल मेदवेदेव ये थे इसके विनर। और अगर मैं बात करूं फ्रेंच, ऑस्ट्रेलियन और विंबलडन, तो याद रखना आप पुरुष वर्ग का खिताब में तीनों में कौन है, तो आपके नोवाक जोकोविक हैं। ठीक है, नोवाक जोकोविक जो आपका आंसर दिया हुआ है ये आपका, ये तीनों के विजेता फ्रेंच, ऑस्ट्रेलियन और विंबलडन, ये तीनों के विजेता आपके नोवाक जोकोविक हैं। और यूएस ओपन डेनियल मेदवेदेव हैं पुरुष वर्ग में, आप याद रखिएगा। राफेल नडाल से अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले तो राफेल नडाल याद रखना दोस्तों, ये आपके इटालियन ओपन के विजेता हैं जो अभी इस साल हुई थी। तो ये साथियों आपके आज के क्वेश्चंस रहे। उम्मीद करता हूं कि आपको क्लास अच्छी लगी होगी। अगर क्लास आपको अच्छी लगे तो आप कमेंट करके हमको बताइएगा और लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, जितना ज़्यादा हो सके अपने दोस्तों को फॉरवर्ड करिए। अब आपको डेली यहाँ से क्लास मिलेगी, ठीक है। तो चलिए अगली क्लास में हम मिलते हैं, तब तक के लिए सबको राम राम, जय श्री राम, वंदे मातरम, जय हिंद।